हेलो फ्रेंड्स, Study-Classes के यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं World-Gk. आज के इस टॉपिक से लगभग सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में दो से चार क्वेश्चन मिल ही जाता है, तो हम आशा करते हैं आप लोग इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखेंगे ताकि आपकी आने वाली सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में आपका सहायता कर सके, सहायक साबित हो सके। तो चलते हैं, आज का हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है, भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो भगवान बुद्ध को जो ज्ञान की प्राप्ति हुई थी कहाँ पर हुआ था? बोध गया में हुआ था। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यह लगभग सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछा जाता है। भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा बोध गया में होगा। अगला है, आर्य समाज की स्थापना किसने की? तो आर्य समाज की स्थापना किसने किया था? स्वामी दयानंद सरस्वती ने किया था। किसने किया था? स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने आर्य समाज की स्थापना किए थे। पंजाबी भाषा की लिपि कौन सी है? तो पंजाबी भाषा की लिपि है गुरुमुखी। अगला क्वेश्चन है, भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? यानी भारत का जो दक्षिणतम पॉइंट है वह कौन सा है? तो भारत का दक्षिणतम पॉइंट है कन्याकुमारी। क्या है? भारत का दक्षिणतम बिंदु है कन्याकुमारी। भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? तो भारत में सबसे पहले सूर्य का उदय अरुणाचल प्रदेश में होता है। क्योंकि अरुणाचल प्रदेश जो है भारत के नक्शा आप लोग देखेंगे तो सबसे पूरब साइड में दिखेगा, जो असम है उसके और ही पूरब, सबसे पूरब साइड में, कहने का मतलब ये सबसे पूरब साइड में भारत के नक्शा में अरुणाचल प्रदेश है, इसलिए सूर्य का उदय सबसे पहले भारत में यदि बात करें तो अरुणाचल प्रदेश में होता है। अगला क्वेश्चन है, इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है? तो इंसुलिन का जो प्रयोग किया जाता है मधुमेह, मधुमेह के रोगियों को दिया जाता है इंसुलिन का उपयोग करने के लिए। अगला है, बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो बिहू जो है वह असम का प्रसिद्ध त्यौहार है। जो प्रसिद्ध त्यौहार यानी लोक उक्तियां हैं, इससे रिलेटेड हमने एक वीडियो बना चुके हैं पहले, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे चुके हैं। आप लोग उस वीडियो को जाकर देखेंगे, उसमें बहुत ही आसान ट्रिक से सभी स्टेट के जो लोक का नृत्य हैं उसे ट्रिक से याद करने का मेथड बताया गया है, जो बहुत ही आसानी से याद हो सकता है। जैसे बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो असम है, तो उसमें ट्रिक है असम की बहू, यानी आप असम की बहू के ट्रिक से याद कर सकते हैं। असम का जो लोक लोक नृत्य है वह क्या है? बिहू है।
अगला है, कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है? तो विटामिन सी जो होता है आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है। वैसे जो भी खट्टी चीज़ें होती हैं लगभग सभी में विटामिन सी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन हमारा है, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो भारत का प्रथम गवर्नर जनरल विलियम बेंटिंक थे। कौन थे? विलियम बेंटिंक भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। कागज का आविष्कार किस देश में हुआ? कागज का आविष्कार सबसे पहले चाइना में हुआ था, चीन में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध का बचपन का क्या नाम था? गौतम बुद्ध का बचपन का नाम सिद्धार्थ था। भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तो भारत में सर्वोच्च बलों का यदि सेनापति बोला जाए तो राष्ट्रपति होता है। जो प्रेसिडेंट होते हैं इंडिया के, वह सशस्त्र बलों के सर्वोच्च सेनापति होते हैं। फ्रेंड्स, यदि आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लग रहा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के बीच इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा, क्योंकि इसी तरह के वीडियो हमारे चैनल पे आप लोग हमेशा पाते रहेंगे, जो आने वाले आपके सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ही सहायक साबित होने वाला है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, रतौंधी किस विटामिन की कमी से होती है? तो विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होता है। विटामिन ए जो मिलता है किसमें पता है? तो गाजर में प्रचुर मात्रा में विटामिन ए मिलता है। पोंगल किस राज्य का त्यौहार है? पोंगल जो है तमिलनाडु का त्यौहार है, प्रसिद्ध त्यौहार है पोंगल। गिद्ध गिद्धा और भांगड़ा किस राज्य का लोक नृत्य है? अब हम बात करें यदि गिद्धा और भांगड़ा, तो यह पंजाब स्टेट का एक लोक नृत्य है जो बहुत ही प्रसिद्ध होता है। जैसे कि आप लोग देखते होंगे यूपी में भी इसमें भांगड़ा का बोलबाला ज़्यादा हो गया है। तो पंजाब राज्य का गिद्धा और भांगड़ा एक प्रसिद्ध लोक नृत्य है। टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? तो टेलीविज़न का आविष्कार किए थे जॉन लोगी बेयर्ड ने। किसने किया था? जॉन लोगी बेयर्ड ने टेलीविज़न का आविष्कार किए थे। अगला है, भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? तो भारत की पहली महिला शासिका की बात करें तो यह रजिया सुल्तान भारत की पहली महिला शासिका थी। मछली किसकी सहायता से सांस लेती है? मछली गलफड़े की सहायता से सांस लेती है। किसकी सहायता से? गलफड़ जो होती है उस गलफड़े की सहायता से मछली जो है सांस श्वसन क्रिया उसका संपन्न होता है। अगला हमारा क्वेश्चन है, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो इंकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह ने दिया था। किसने दिया था? सरदार भगत सिंह ने इंकलाब जिंदाबाद का नारा दिए थे। जालियांवाला बाग हत्याकांड कब और कहाँ हुआ था? तो जालियांवाला बाग हत्याकांड 1919 में हुआ, अमृतसर में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? अमृतसर में हुआ था जालियांवाला बाग हत्याकांड। 1939, उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना किया था?
तो 1999 में 1939 में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस जी ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किए थे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी प्रतियोगी परीक्षा में इस तरह के क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं, तो आप लोग इस वीडियो को अच्छे से एक से दो बार पढ़ लीजिएगा ताकि आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में इनमें से जो भी क्वेश्चन है वो आपसे मिस नहीं होने पाए। अगला क्वेश्चन हमारा है, पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? पंजाब केसरी जो है लाला लाजपत राय को जाना जाता है पंजाब केसरी के नाम से। नेक्स्ट है, सैंडर्स की हत्या किसने की थी? जो सैंडर्स थे इनकी हत्या सरदार भगत सिंह ने किया था। अठारह ईस्वी के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया? तो 1857 के विद्रोह में अपना बलिदान सबसे पहले मंगल पांडे ने दिया था। भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? सरोजिनी नायडू भारत की प्रथम महिला राज्यपाल थी। माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली पहली महिला कौन है? तो माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली पहला महिला संतोष यादव। कौन थी? संतोष यादव थी। ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई? ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राममोहन राय के द्वारा किया गया था। राजा राममोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना किए थे। अगला क्वेश्चन हमारा है, स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? जो स्वामी दयानंद सरस्वती थे इनका मूल नाम मूल शंकर था। वेदों की ओर लौटो किसने नारा दिया था? वेदों की ओर लौटो दयानंद सरस्वती जी ने ही नारा दिया था। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? स्वामी विवेक स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना किए थे। वास्को डी गामा भारत आया था, कब आए थे वास्को डी गामा? तो चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में वास्को डी गामा भारत आया था। वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था? वास्को डी गामा पुर्तगाल का रहने वाला था। और एक बात यहाँ पर एक फैक्ट है फ्रेंड्स, जो पुर्तगाली थे, पुर्तगालियों ने ही सबसे पहले भारत आए थे और सबसे बाद में पुर्तगाली ही भारत से गए। यानी सबसे पहले भारत में पुर्तगाली आए और सबसे बाद में पुर्तगाली गए। हवा महल कहाँ स्थित है? तो हवा महल जो स्थित है वह जयपुर में है। हवा महल कहाँ पर स्थित है? हवा महल जयपुर है। नेक्स्ट है, सिख धर्म की संस्थापक किस सिख गुरु को माना जाता है? तो गुरु नानक जो है सिख धर्म के संस्थापक माने जाते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है, सिखों का प्रमुख त्यौहार कौन सा है? बैसाखी जो है सिखों का प्रमुख त्यौहार है। अगला क्वेश्चन हमारा है, लौह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है? सरदार पटेल को लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है, सरदार वल्लभ भाई पटेल को। नेताजी किस महापुरुष को कहा जाता है? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस जो है इनकी उपाधि मिली थी, सुभाष चंद्र बोस जो है नेताजी के नाम से जाने जाते हैं। दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का क्या नाम है? जो दिल्ली में स्थित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि है वह है विजय घाट।
महाभारत के रचयिता कौन है? तो महाभारत के रचयिता हैं महर्षि वेद व्यास जी। अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी? अर्थशास्त्र नामक की पुस्तक लिखे थे चाणक्य ने। जय जवान जय किसान का नारा लाल बहादुर शास्त्री जी ने दिया था। संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन था? तो संविधान सभा के प्रथम अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। कौन थे प्रारूप समिति के अध्यक्ष? तो भीमराव अंबेडकर। विश्व रेड क्रॉस दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो 8 मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है। सूर्योदय का देश के नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है? जापान है सूर्य उदय के देश के नाम से प्रसिद्ध है। जापान में सबसे पहले सूर्य का उदय होता है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल वुमेन्स डे मनाया जाता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो गोवा जो है क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य है। और सबसे बड़ा राज्य की यदि बात करें तो सबसे बड़ा जो हमारा है वह राजस्थान है। क्या है? राजस्थान क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है। अगला क्वेश्चन हमारा है, ओणम किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो केरल का प्रसिद्ध त्यौहार है ओणम। दिल्ली भारत की राजधानी कब बना था? तो 1911 ईस्वी में दिल्ली भारत की राजधानी बनी। और इसके पहले भारत की राजधानी कहाँ था? तो इसके पहले भारत की राजधानी कोलकाता था। कहाँ पर था? कोलकाता 1911 से पहले भारत की राजधानी थी। सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? शुक्र जो है सबसे चमकीला ग्रह है। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है। भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर है। भारत का राष्ट्रीय पक्षी पूछे तो मोर है और भारत का राष्ट्रीय पशु पूछे तो बाघ है। इसमें आप लोगों को कंफ्यूजन नहीं होना है। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? तो गंगा डॉल्फिन जो है भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है। भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है? आम भारत का राष्ट्रीय फल है और फलों का राजा कहा जाता है आम। और फलों की रानी की बात करें तो फलों के राजा आम है और फलों की रानी क्या है? तो लीची जो है फलों की रानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आज का है, भारत का राष्ट्रीय फूल कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय फूल कमल। भारत का राष्ट्रीय पेड़ कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय पेड़ बरगद है। और भारत का राष्ट्रीय खेल की बात करें तो भारत का जो इंटरनेशनल, भारत का नेशनल गेम जो है वह है हॉकी। भारत के राष्ट्रीय झंडे की लंबाई और चौड़ाई में अनुपात होता है तीन संबंधित दो का, यानी तीन अनुपातित दो का अनुपात होता है भारत का जो नेशनल फ्लैग है उसका। भारत का राष्ट्रगान किसे, किसने लिखा? तो रविंद्रनाथ टैगोर जी ने भारत का राष्ट्रगान लिखे थे। भारत का राष्ट्रीय गीत कौन है, कौन सा है? तो वंदे मातरम भारत का राष्ट्रीय गीत है। भारत का राष्ट्रीय गीत किसने लिखे थे? तो बंकिम चंद्र चटर्जी जी ने भारत की राष्ट्रीय गीत की लेखन किए थे। फ्रेंड्स, आज का आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा आप इस, इसे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और वीडियो यदि आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और चैनल पर यदि पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले सभी इस प्रकार की वीडियो आपको मिल सके।
जब आप बेल आइकन को प्रेस किए रहेंगे तभी आपको नोटिफिकेशन मिल पाएगा। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।